Hello guys, how are you all? I hope you are all fit and fine at home. मैं हूं Karan Bhatt और हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम लोग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड बहुत ही रीसेंट एंड बहुत ही पेनफुल टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जिसको आप सब पिछले कई दिनों से टीवी में देख रहे हैं। That is system failure in train crash, right? Odisha में बालासोर के पास जो भी हमारा train crash हुआ, जिसमें 288 पीपल्स ने अपनी जान गंवाई, वो क्यों हुआ, उसका रीजन क्या था, कौन सी सिस्टम में फेलियर हुआ जिसकी वजह से ये train crash हुआ, उसको आज हम लोग देखने वाले हैं। So before starting I would like to request you all कि हमारी चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करें ताकि उन्हें भी इस पर्टिकुलर सीरीज़ का बेनिफिट्स मिल सके। सो फ्रेंड्स, बिफोर स्टार्टिंग हमें यह समझना पड़ेगा कि पूरा सिनेरियो था क्या, राइट? अब इस पूरे पिक्चर में तीन ट्रेन्स थी जो कि कोलाइड हुई है, कोलाइजन हुआ है जिस तीन ट्रेनों का। First is Howrah Express, second is Coromandel and third is stationary good train. अब गाइज इसमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि यहाँ पे जो हावड़ा एक्सप्रेस है और स्टेशनरी गुड्स ट्रेन थी वो तो कहीं पिक्चर में थी ही नहीं कोलाइजन में, ठीक है, उनमें कोई गलती भी नहीं थी, उनमें कोई टेक्निकल खराबी भी नहीं थी। सो ये हुआ कैसे, लेट्स सी. नाउ सी, तीन लाइंस आपको यहाँ पे फर्स्ट पिक्चर में दिख रही होगी, ठीक है, ये फर्स्ट है, ये आपका सेकंड है, this is the third one. So first picture में आपको तीन लाइन दिख रही है, ठीक है, एक अप मेन लाइन है, एक डाउन मेन लाइन है और तीसरी है लूप लाइन। अब डाउन मेन लाइन में आपकी Howrah express right hand side की तरफ जा रही है, अप अप मेन लाइन में Coromandel express left hand side पे जा रही है, right, and stationary good train यहाँ पे साइड में लूप लाइन में खड़ी है। सो अब हुआ क्या यहाँ पे, ये तीनों ट्रेनों के साथ हुआ क्या, जो coromandel express है वो अप मेन लाइन में सीधा इस तरफ लेफ्ट हैंड साइड की तरफ जाने वाली थी, बट यहाँ पे समहाउ सिग्नल की खराबी की वजह से coromandel express को डाइवर्ट कर दिया गया लूप लाइन पे, ठीक है। अब लूप लाइन पे उसे डाइवर्ट कर दिया गया। अब लूप लाइन पे आगे कौन सी ट्रेन खड़ी है, स्टेशनरी गुड ट्रेन खड़ी है। तो ये coromandel express जो कि 128 की स्पीड से आ रही थी, उसे एक तो पहली चीज कि इतनी स्पीडीली ट्रेन को यहाँ पे आप टर्न ले रहे हो, लूप लाइन से ट्रेन टर्न लेवा रहे हो, मतलब यहीं पे आपका accident तो फाइनल हो गया है, ठीक है, क्योंकि इतनी जल्दी ट्रेन इजीली यहाँ पे अपना ट्रैक चेंज नहीं कर सकती 128 की स्पीड में, ठीक है। तो accident तो यहाँ पे ही इंश्योर हो गया था। बट आगे जाके आप सेकंड पिक्चर में देख रहे हो कि ये जो coromandel express है वो लूप लाइन पे खड़ी स्टेशनरी गुड ट्रेन से टकराती है, ठीक है। यहाँ पे सेकंड पिक्चर में coromandel express लूप लाइन की गुड ट्रेन से टकराती है।
अभी भी हावड़ा एक्सप्रेस तो अपनी सीधी तौर पे राइट हैंड साइड पे जा ही रही है, उसकी स्पीड भी 120 प्लस थी, राइट। तो अब देखिए कि जब ये coromandel express लूप लाइन पे खड़ी गुड्स ट्रेन से टकराई तो उसके जो डिब्बे होते हैं वो थोड़े से जिगजैग हो गए, ठीक है, और वो अप मेन लाइन से जा पहुँचे डाउन मेन लाइन में, ठीक है। अब डाउन मेन लाइन में कौन सी एक्सप्रेस चल रही थी? हावड़ा एक्सप्रेस चल रही थी। तो हावड़ा एक्सप्रेस के जो पिछले दो डिब्बे हैं वो पूरी accident का शिकार हुए। तो इस तरीके से टोटल accident में ये पूरी की पूरी तीनों ट्रेन्स थी और उसमें पूरा का पूरा accident हुआ कौन सी रीजन की वजह से? सिग्नल फेलियर्स, सिस्टम के फेलियर्स की वजह से, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ये देखने वाले हैं कि ऐसा कौन सा सिग्नलिंग सिस्टम है, ऐसा कौन सा ये पूरा आपका सिस्टम है जिसकी वजह से ये crash हुआ, राइट। सो लेट्स बिगिन। यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि अश्विनी वैष्णव, ठीक है, जो कि हमारे रेलवे मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा कि ये जो कॉन्फ़िगरेशन था कोरो, coromandel express का, वो एक मेजर रीजन था जिसकी वजह से coromandel express stationary goods train से जाके टकरा गई। पर ये पूरा का पूरा accident होता कहाँ है? ओडिशा के बालासोर स्टेशन के पास, राइट। अब यहाँ पे ये जो सिस्टम की बात आती है वो सिस्टम को एक्चुअली कहा जाता है इंटरलॉकिंग सिस्टम, ठीक है। अब ये जो इंटरलॉकिंग सिस्टम है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिवाइस है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सिस्टम है यहाँ पे फॉर द रेलवे सिग्नलिंग, ठीक है। तो what is mean by interlocking देखते हैं। Interlocking in railway signalling system is a crucial safety mechanism that ensures the train movement continue without any conflicts, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपको पता चलेगा कि इंडिया में बहुत सारे ऐसे रे, रेल लाइन्स हैं जहाँ पे सिर्फ तीन, यहाँ पे तो सिर्फ तीन ही ट्रैक्स थे, बल्कि चार पाँच छः सात ट्रैक्स हुआ करते हैं, ठीक है। एक ही साथ छः सात ट्रैक्स भी होते हैं। तो जब भी कभी ट्रेन का पैसेज होता है तो one one twenty one forty की स्पीड से जाती है, तो ये ऐसे एक्सीडेंट्स ना हो, मल्टीपल यहाँ पे रेल लाइन्स होने के लिए ऐसे accident ना हो, उसके लिए सेफ्टी मैकेनिज्म के तौर पे इंटरलॉकिंग सिस्टम को इंडियन railways ने इंट्रोड्यूस किया है रेलवे सेगमेंट में, राइट। अब इस पर्टिकुलर इंटरलॉकिंग सिस्टम के तीन मेजर कंपोनेंट्स हैं। First is point, second is track occupancy sensing device and third is signal, ठीक है। ये तीनों के कोऑर्डिनेशन के साथ ही जो है आपके पूरे इंटरलॉकिंग सिस्टम इंश्योर होती है। अब यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कि ये जो तीन कंपोनेंट्स है वो किस तरीके से काम करते हैं। पहला है आपका सिग्नल। सिग्नल में आप सबने देखा होगा तीन लाइट्स होती है, ग्रीन, रेड एंड येलो, ठीक है। आ, ये जो ग्रीन लाइट है मतलब कि आप मूवमेंट कर सकते हो, रेड लाइट यानी कि आपकी मूवमेंट स्टॉप होनी चाहिए, येलो लाइट यानी कि कोई पास ऑन है ऐसा, या तो आपका यहाँ पे आगे सिग्नलिंग है, ऐसा कुछ ये बताता है, ठीक है। सो ये एक पहली चीज़ है।
Second is track circuits are electrical circuits that detects the presence of train. ये सेकंड आपका ट्रैक ऑक्यूपेंसी सेंसिंग डिवाइस, मतलब कि इस पूरे ट्रैक के ऊपर जितने भी व्हील्स जाएँगे ना, उस व्हील्स के कैलकुलेशंस के साथ पता चलेगा कि पूरी की पूरी ट्रेन पास ऑन हो गई कि नहीं। This is the second component, ठीक है। थर्ड कंपोनेंट में आता है आपका पॉइंट्स, ठीक है। अब ये जो पॉइंट्स है, ये यहाँ पे अपने accident का, ये जो उड़ीसा में accident हुआ उसका एक मेजर कंपोनेंट रहा। ये पॉइंट ऐसी चीज है जो ट्रेन को ट्रैक चेंज करने में अलाउंस प्रोवाइड करती है, ठीक है, असिस्टेंस प्रोवाइड करती है। So how this points work, ठीक है। The points are called switch rails, उसे कभी-कभी स्विच रेल्स भी कहा जाता है, that are movable rails that are typically placed on the point of divergence of two tracks, ठीक है। अभी आप लोगों ने देखा होगा कि मैं यहाँ पे आपको जो पिक्चर देगा उसमें आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। This is the picture, ठीक है। यहाँ पे आपको पता चलेगा कि एक ये सीधा ट्रैक जा रहा है और एक ये ट्रैक डाइवर्जेंस हो रहा है। तो यहाँ पे आपका पॉइंट कहाँ पे आया मैं आपको बताता हूँ। ये जो आपको ये जो पूरी सेगमेंट दिखाई दे रहा है ना, दिस इज द पॉइंट, ठीक है। यहाँ से आपके जो ट्रैक्स है ना वो चेंज होते हैं। तो मतलब अगर ट्रेन को सीधा जाना है तो ये ट्रैक्स चेंज नहीं होंगे, लेकिन डाइवर्स जाना है तो ये ट्रैक्स को अंदर की तरफ या बाहर की तरफ करके आप पूरी ट्रेन को क्या कर सकते हो, कन्वर्ट कर सकते हो दूसरे ट्रैक पे। So this is the point system. अब ये पॉइंट सिस्टम आपने देखा ऊपर पिक्चर में कि यहाँ पे जो लूप लाइन में ट्रेन आपकी चली गई वो इस पॉइंट सिस्टम की वजह से ही चली गई, राइट। तो एक पॉइंट एक ऐसी सिस्टम है जो ये जो कन्वर्जेंस एरिया है ना, इस कन्वर्जेंस एरिया में जो ट्रैक्स को अंदर या तो ट्रैक्स को बाहर की तरफ क्या करेगी, ये सेटल अप करेगी, जिससे ट्रेन को हम लोग कन्वर्ट कर सके दूसरी लाइन पे। So this is how this point work, right. अब यहाँ पे आता है कि how does the system sense whether a track is occupied और नॉट, ठीक है। सिस्टम को पैसे पैसे पता चलेगा कि पटरी पे कोई ट्रेन है कि नहीं। So there are various kind of track occupancy sensing device, right, जिसे हम लोग एक्सेल काउंटर्स भी कहते हैं। अब इसको समझने के लिए मैं थोड़ा आपको यहाँ पे ले जाता हूँ, right. This is called axle counters और ट्रैक ऑक्यूपेंसी सेंसिंग डिवाइस। अब देखिए ये एक्सेल काउंटर्स है, ठीक है, ये पूरा का पूरा आपका ट्रेन का पटरी है। अब पटरियों के बीच में इस तरीके से एक्सेल काउंटर्स बिछाए हुए होते हैं। सो, जब भी कभी आपका जो सेंसर्स है, इसे सेंसर्स हम लोग कहते हैं, इस सेंसर्स पे से आपके नंबर ऑफ व्हील्स और axles that are pass over them to determine whether the entire train has passed. तो जिस तरह जिस जब भी इस सेंसर पे से एक आपका टायर गुजरेगा, दूसरा टायर गुजरेगा, तीसरा टायर गुजरेगा, तब ये जो सेंसर है ना वो यहाँ पे सिग्नल भेजेंगे, और ये सिग्नल दोनों मिलके जो है एक जगह इवेल्युएटर में मिक्सड अप होते हैं और इवेल्युएटर से ये जाते हैं रेलवे कंट्रोल रूम में, ठीक है। तो कंट्रोल रूम में जितने भी एक्सल्स, एक्सल्स यानी कि आपके नंबर ऑफ व्हील्स, जितने भी एक्सल्स पास ऑन होते हैं उससे आइडिया लगाया जाता है कि भाई समझ लो कि coromandel express में आपके कंसिडर कर ले कि 500 एक्सल्स है, मतलब कि 500 व्हील्स थे, तो यहाँ पे 500 व्हील पास ऑन नहीं हुए बल्कि अभी सिर्फ 350 ही हुए हैं, मतलब कि ट्रेन अभी भी इस ट्रैक पे है, ठीक है। जब coromandel express इस ट्रैक पे चल रही है तो कोई और ट्रेन इस ट्रैक पे नहीं आएगी और कोई सी और ट्रेन को यहाँ पे हम लोग डाइवर्ट नहीं करेंगे, राइट। ये पूरा ऐसा ये एक्सल मैकेनिज्म है, ये ट्रैक ऑक्यूपेंसी सेक्शन डिवाइस होता है। अब ये चीज़ यहाँ पे फेल कर गई, ठीक है, तो ये सिस्टम जो थी वो यहाँ पे फेल कर गई। So how is this whole system configured, ठीक है, पूरी सिस्टम को कॉन्फ़िगरेशन में कैसे लाया जा सकता है। अब देखिए कि एक sound logic of what is safe train operation is fed into the interlocking system, which is controlled remotely from station. अब ये जो कंट्रोल रूम है या तो आपका जो भी स्टेशन है वहाँ से आपका ये साउंड लॉजिक सिस्टम पूरा जो है वो अप्लाई किया जाता है कि जिससे थ्रू हम लोग पता सक, पता चल लगा सकते हैं कि जो ट्रेन ऑपरेशन है वो इजीली कंटिन्यू हो पाएँगे कि नहीं हो पाएँगे। नाउ ये सिस्टम आने से पहले कि हम लोग किस तरीके पे काम करते थे, ट्रैक्स तो पहले भी डाइवर्ट होते थे, तो वो किस हिसाब से होते थे, वो मैन्युअली होते थे। आप लोगों ने देखा होगा ट्रेन में कि बहुत बारी जो आपके पॉइंट्समैन होते हैं, ठीक है, उन्हें फिजिकली यहाँ पे ऑपरेट करना पड़ता है, ठीक है, आपके ट्रैक्स को चेंज करना पड़ता है। एंड जैसे ही ये फिजिकली ट्रैक्स चेंज हो जाते हैं फिर एक ग्रीन फ्लैग दिया जाता है, ठीक है। आज के टाइम में ग्रीन सिग्नल हो गया, वो पहले ग्रीन फ्लैग हुआ करता था, वो ग्रीन फ्लैग यहाँ पे फ्लोर किया जाता है जिससे जो आपके लोको पायलट है उन्हें पता चलता है कि पूरा जो ट्रैक है वो क्लियर है और कोई ऑब्स्टेकल्स यहाँ पे नहीं है। एंड जैसे ही ये ड्राइवर ये सी सी कर, देखता है वो आपके ट्रेन को वहाँ से पास ऑन करवाता है। अब आज के तारीख में कैसा है कि आज के तारीख में इंडिया में कुल मिला के कुछ सात हज़ार ऐसे स्टेशंस हैं, ऐसे रेलवे स्टेशंस हैं, और उस रेलवे स्टेशन के नेटवर्क में हर एक में फिजिकली पॉइंट्समैन रखना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। सो इस सात हज़ार में से करीब करीब सौ ऐसे स्टेशन है कि जहाँ पे आज भी मैन्युअली ये कंट्रोल किया जाता है compare to other six thousand nine hundred station, right. So ये एक आपका पूरा कॉन्फ़िगरेशन का अमाउंट बनता है। अब जहाँ तक बात आती है कोरोमंडल की, तो कोरोमंडल के केस में क्या हुआ कि जो कंप्यूटर था अपलाइन, कंप्यूटर ने ऐसा बता दिया कि अपलाइन जो है वो वैकेंट है फॉर कोरोमंडल केस, राइट। अब कंप्यूटर सिस्टम ने ऐसा बता दिया कि आपकी जो कोरो जिस लाइन पे अप लाइन पे ये coromandel express जा रही थी, मतलब कि this is the that Coromandel Express की अप लाइन, ठीक है, ये पूरा अप लाइन थी। अब इस स्टेशन पे वो जो जा इस पर्टिकुलर अप लाइन पे जो जा रही थी coromandel express, कंप्यूटर ने कहा कि वो टोटली वैकेंट है। एंड अगर आपके ट्रेन को उस पर्टिकुलर ट्रैक पे आगे गुजरना है तो आपको जो था वो ग्रीन सिग्नल की रिक्वायरमेंट रहती थी। अब यहाँ पे ग्रीन सिग्नल भी मिल चुका था, राइट। एंड अगर पॉइंट को आप डायरेक्ट कर रहे हो कि अपलाइन लॉक है तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि वो ग्रीन सिग्नल नहीं रहे, बट यहाँ पे आपके green signal already Coromandel express को मिल चुका था। सो, अब मुद्दा आता है कि क्या ये जो आपकी पूरी सिस्टम थी ग्रीन लाइन ग्रीन लाइट होने के बावजूद भी फेल हुई, तो इसके सेफ्टी के चांसेस कितने, ठीक है। सो, यहाँ पे बात आती है कि अगर इन तीनों कंपोनेंट्स जो हम लोगों ने बात करी, signal, points and track occupancy, ये तीनों में भी अगर कॉरेस्पॉन्डेंस नहीं बैठता तो आपका जो कंप्यूटर सिस्टम है ना, वो कंप्यूटर सिस्टम सेफ नहीं बताएगा, ठीक है। एक बार ये सेफ बता चुका मतलब कि ट्रेन यहाँ पे इजीली मूव ऑन कर सकती है, ग्रीन सिग्नल मिल जाएगा वो और ट्रेन आगे चल जाएगी। लेकिन अगर ये सेफ शो नहीं कर रहा है आपके कंप्यूटर सिस्टम पे, मतलब कि कहीं ना कहीं जो भी ट्रैक पे वो ट्रेन चल रही है उस ट्रेन को वहीं पे स्टॉप हो जाना पड़ेगा, अदरवाइज accident के चांसेस बन जाएंगे। So this is the safety of the system कि आपको कंप्यूटर ही बता देगा कि आपको यहाँ पे मूव ऑन करना है कि नहीं करना है। सो, यहाँ पे ये चीज़ हुई कि सेफ्टी के पर्पज से देखा जाए तो ये सिस्टम बहुत ही सही है। एंड uh, अगर कंप्यूटर आपको ये शो कर रहा है मतलब ये चीज़ हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट है, ऐसा मान के हम लोग चल रहे हैं। सो, यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि ये जो कंप्यूटर है तो कंप्यूटर को ऑपरेट करने वाला भी एक बंदा चाहिए होगा, तो इसे ऑपरेट कौन करता है? तो as far as this system is concern, इसके ऑपरेशन की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो सिग्नलिंग एंड टेलीकम्युनिकेशन के डिपार्टमेंट की है, ठीक है। वहाँ में जितने भी पर्सनल वहाँ पे railways ने अलॉट किए होंगे वो इसे पर्टिकुलरली ऑपरेट करेंगे। सो, यहाँ पे एक और चीज़ आपके क्यूरियोसिटी में बनती है कि क्या किसी और कंट्रीज में ऐसी चीज़ें हैं अवेलेबल? तो यस, इसका आंसर है डेफिनेटली यस। बहुत सारी कंट्रीज में ये चीज़ अवेलेबल है, depending upon the network and depending upon the requirement, signalling practice and technologies में थोड़े बहुत वेरिएशंस आ सकते हैं। बट यस, ये जो इंटरलॉकिंग सिस्टम है वो ऑलमोस्ट हर एक कंट्रीज में यहाँ पे ऑपरेट है, जहाँ ऑपरेटेबल है, जहाँ पे आपकी ये railways का ऑपरेशन देखने को मिलेगा। So how are this system secured against the interference? आपको देखने को मिलेगा कि ये जो चीज़ हुई वो पूरी सिस्टम फेलियर की वजह से हुई। तो वो सिस्टम फेलियर को कैसे, सिस्टम फेल ना हो उसको इंश्योर ये लोग कैसे करते थे? तो इसमें एक मेजर रूम आता है, that is the relay room, ठीक है, जहाँ पे ये कंप्यूटर होता है, जहाँ पे ये सिस्टम होती है। So which is the place from the interlocking signal apart can be controlled और मैनिपुलेटेड, ठीक है। रिले रूम एक ऐसी चीज़ है कि जहाँ से आपकी ये इंटरलॉकिंग सिस्टम को कंट्रोल किया जा सकता है, मैनिपुलेट किया जा सकता है। और उसके जो है वो दो लॉक होते हैं, यहाँ पे डबल लॉक होते हैं, जिसकी एक डबल लॉक में एक चाबी स्टेशन मास्टर के पास होती है और दूसरी चाबी सिग्नलिंग स्टाफ के पास होती है। तो दोनों की परमिशन के साथ ही, दोनों की कीज के साथ ही ये आपका रिले रूम ओपन होता है। अब यहाँ पे इस रिले रूम को ओपन करने के लिए आपको स्टेशन मास्टर्स की अप्रूवल लेनी पड़ती है और उस पर्टिकुलर रूम में जितनी भी एंट्री होती है, जितनी भी एग्जिट्स होती है, उसका एक लॉक्ड रजिस्टर बनाना पड़ता है, ठीक है, ताकि जो है आपको पता रहे कि कितने लोग यहाँ पे आए, कितने लोग यहाँ पे गए। अब आपको देखने को मिलेगा कि as technology improved over the years, Indian Railways put in a place a system in which opening and closing of the relay rooms were connected electronically to the data loggers, ठीक है, मतलब कि आप वहाँ पे जाओ, आप अपना फेस दिखाओ और बायोमेट्रिक्स से आपको पता चले कि एक्स वाई जेड पर्सन जो है वो यहाँ पे आया, राइट। एंड इसी के साथ साथ आपको देखने को मिलेगा कि जो इस पर्टिकुलर एंट्री एंड एग्जिट से आपको जो भी स्टेशन मास्टर होगा उसके पास एसएमएस भी जाएगा कि एक सो एंड सो पर्सन ने एंट्री करी है रिले रूम में। सो यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि इतनी सिक्योरिटी के बाद भी क्या रिले रूम के साथ कोई टेम्पर, टेम्परामेंट हो सकता है? तो यहाँ पे जो रेलवे बोर्ड के मेंबर है जिनका नाम है जया वर्मा सिन्हा, उन्होंने कहा कि देखिए भाई सिस्टम है, ठीक है, और सिस्टम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ काम नहीं करती। बहुत बारी there are a chance of failures even if the system is working smoothly on 99.9% of the time, ठीक है। सो 0.01% के भी चांसेस है कि सिस्टम फेल हो सकती है। उन्होंने ऐसा भी बताया कि बहुत बारी इंडियन railways में डिगिंग वर्क होता है, मतलब कि पटरीज को खोदा जाता है। अब ये जो सिस्टम है वो टोटली वायर, वायर, अ, बेसिस पे बनी है, वायरलेस सिस्टम नहीं है, ठीक है। पूरा रेलवे नेटवर्क में वायर बिछाए हुए हैं जिसके थ्रू ये सिस्टम को ऑपरेट किया जाता है। तो जब भी कभी कुछ खुदान होती है तो उसमें हो सकता है कि आपके जो स्नेप केबल्स है वो, अ, या तो फिर कट चुके हो या कुछ शॉर्ट सर्किट जैसा हुआ हो या वियर एंड टीयर हो सकता है, right. So there are a 0.1% of probability कि भाई ये सिस्टम फेल हो सकती है due to this kind of activities. But however यहाँ पे बोला गया है कि बहुत बारी जो, अ, ट्रेन के जो मेंटेनर्स हैं, ठीक है, वो लोग क्या करते हैं कि उनको पता है कि सिस्टम स्मूथली वर्क कर रही है, ठीक है, तो वो लोग थोड़ी सी यहाँ पे जो है आपको देखने को मिलेगा कि पूरी सिस्टम को बाईपास करते हुए जो है यहाँ पे, अ, छोटे-मोटे जॉब्स जो होते हैं, वो माइनर जॉब्स जो होते हैं वो विदाउट एक्सेस यहाँ पे ये लोग काम करने शुरू कर देते हैं, राइट। सो ऐसी वजह से ये जो बाईपास कर रहे हैं सिस्टम को थोड़े से माइनर जॉब्स के लिए, वो कभी-कभी बहुत बड़े एक्सीडेंट्स क्रिएट करवा सकती है। सो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि यही चीज़ हुई कि जो सिग्नल मेंटेनर एंड टैक्सी, अ, टेक्नीशियंस थे आपके सिग्नलिंग डिपार्टमेंट के, उन्होंने लोकेशन बॉक्स को ओपन ही नहीं किया, ठीक है। अब लोकेशन बॉक्स क्या होता है, ये एक पूरा केबल का जंक्शन है जिससे पता चलता है कि आपका जो सर्किट्स है, आपके जो हार्डवेयर है, वो सेफ्टी लॉजिक पे चल रहे हैं कि नहीं चल रहे।
अब सिग्नलिंग डिपार्टमेंट के मेंटेनर्स ने, टेक्नीशियंस ने ये लोकेशन बॉक्स ओपन ही नहीं किए, जिससे उनको पता ही नहीं चला कि आगे कोई प्रॉब्लम आ रही, आ रही, आने वाली है या नहीं आने वाली, ठीक है। अब जिससे, जिसने ये चीज़ इंश्योर नहीं करी उसी की वजह से ये पूरा train accident हुआ। लोकेशन बॉक्स को चेक नहीं करने की वजह से यहाँ पे आपका जो है वो train accident होता है और दो टू हंड्रेड एंड एटी एट लोगों ने अपनी जो लाइन है, अपनी जो लाइफ है वो यहाँ पे गंवाई, राइट। सो एक छोटी सी गलती की वजह से, इतना एक छोटी सी सिस्टम फेलियर की वजह से यहाँ पे 288 करीब करीब 300 लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ रही है। सो, क्या इस चीज़ को रोकने के लिए railways कुछ कर रही है? सो, यहाँ पे बात आती है कि यस, railways यहाँ पे अनऑथोराइज्ड यूज जो है उसको यहाँ पे बंद करने की ट्राई कर रही है। Even after this accident railway ministry ने कहा है कि पूरे इंडिया में जितने भी ऐसे सिग्नलिंग इक्विपमेंट है वो सारे के सारे इक्विपमेंट, सिग्नलिंग इक्विपमेंट को एक ड्राइव के अंदर चेक किया जाएगा और सिक्योरिटी प्रोटोकॉल के हिसाब से आपके रिले रूम्स को भी आज से परफेक्ट करा जाएगा, सिग्नलिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को भी इम्प्रूव करा जाएगा, ठीक है, ताकि फ्यूचर में आने वाले ऐसे कोई भी एक्सीडेंट्स को रोका जा सके, लाइफ के लॉस को रोका जा सके एंड railways आपको सुरक्षित यात्रा प्रोवाइड करवा सके, ठीक है। So this is all about the system and this is all about the train crash which happened in the Odisha's Balasore in the last week, जिसमें 288 लोगों ने अपनी जान गंवाई। सो आई होप आप लोगों को ये वीडियो के बाद वीडियो में समझ में आया होगा कि किस तरीके से सिस्टम फेल हुई जिसकी वजह से ये train crash हुआ, ठीक है। सो कमेंट सेक्शन में जाके मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपको इसमें से क्या-क्या समझ में आया। इवन हमारे कम्युनिटी बॉक्स में जाके आपको पता चल सकता है कि क्या-क्या इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस थे। इसके अलावा एक इम्पोर्टेंट चीज़ इस सिस्टम्स को लेके आप लोगों ने, मैंने शॉर्ट्स बनाया हुआ है एक पूरे KAVACH के ऊपर। ये KAVACH क्या है? This is the T C A S, train collision avoidance system, जिसको भारत का KAVACH नाम दिया गया है, ठीक है। कि जो KAVACH है वो KAVACH क्या करेगा कि जो ट्रेन है, ट्रेन में इंजन में जो भी लोको पायलट होगा उसको पहले से ही बता दिया जाएगा कि आगे की लाइन पे आपकी ट्रेन है और उस ट्रेन को accident ना हो दोनों के बीच में, इसलिए ट्रेन ऑटोमेटिकली यहाँ पे स्टॉप हो जाएगी, ठीक है। ऐसा सिस्टम यहाँ पे KAVACH सिस्टम बनाया हुआ है जिसके ऊपर मैंने शॉर्ट्स बनाया हुआ है, जिसका लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया है, आप जाके वहाँ पे देख सकते हैं। बट द थिंग इज, जब ऐसा था, जब KAVACH सिस्टम था तो ऐसा हुआ क्यों, यह क्वेश्चन आपके माइंड में होगा। तो मैं पहले ही क्लियर कर दूं कि रेलवे मिनिस्ट्री ने कर दिया था कि coromandel express पे, कोरोमंडल रूट पे अभी भी KAVACH सिस्टम को ऑपरेट करना बाकी है, ठीक है। अगर ये KAVACH सिस्टम आज यहाँ पे ऑपरेटेबल हो, ऑपरे, ऑपरेशनल में होता तो शायद ये accident को हम लोग बचा सकते थे, right. So this is all about today's video, today's video on system failure in train crash. ठीक है, आई होप आप लोगों को पता चला होगा, समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले सेशन में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए।